Morning everyone, market open हो चुका है। ओपन होते में कुछ पॉजिटिव मोमेंटम नजर आ रहा है। ओपनिंग हमें एक छोटा गैप अप टू फ्लैट ही देखने को मिला था, थोड़ा बहुत और भी ज़्यादा होता तो और भी अच्छा रहता, लेकिन अभी भी अच्छी बात है कि मार्केट ओपन होते ही पॉजिटिव मोमेंटम करने की कोशिश करे और nifty भी कुछ ऐसा ही करने की कोशिश करे। तो मुझे लगता है हमें ट्रेड वगैरह यहाँ पे ले लेना चाहिए। हम यहाँ पे क्या करते हैं, छियालीस तीन सौ का call ऐड करेंगे विद नाइन हंड्रेड क्वान्टिटी। उसके बाद छियालीस चार सौ का call ऐड करेंगे, यहाँ पे भी सेम क्वांटिटी बाय करेंगे। और nifty तो थोड़ा सा लग भी रहा है कि ऊपर जाना भी चाहिए, तो ये तो आराम से चला जाएगा। तो तेरह सौ क्वांटिटी यहाँ पे बाय कर लेते हैं। तो आज अपना nifty का तो एक्सपायरी नहीं है, लेकिन bank nifty का एक्सपायरी एक्सपायरी तो इस बात का हमें ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कि यहाँ पे हमने call साइड का ट्रेड मार्केट के अंदर क्यों बनाया। देखिए जिस प्रकार का हमें चार्ट ये देखने को मिला था, ये जो चार्ट आपको देखने को मिला था, ये जो चार्ट देखने को मिला था, तो यहाँ पे तो ऐसा लग रहा था कि हो सकता है किसी ने बाई भी कर रखा हो, हो सकता है किसी ने सेल भी कर रखा हो, हो सकता है वो निकल भी गए होंगे क्योंकि मार्केट ब्रेकडाउन भी कर रहा था, अपसाइड का भी मोमेंटम कर रहा था, तो ये कुछ हमें समझ में आ रहा था। लेकिन यहाँ पे एक्सपायरी था, तो एक्सपायरी कारण क्या होता है, आसपास आपको देखने चाहिए कि राउंड नंबर कितने अवेलेबल है। तो यहाँ पे हमें क्या नजर आया कि छियालीस छियालीस पाँच सौ का यहाँ पे राउंड नंबर अवेलेबल है, ठीक है। तो आपको इसको मैं मार्क कर देता हूँ ताकि आपको नज़र आ जाए। जैसे यहाँ पे अपना छियालीस पाँच सौ का लेवल है, ठीक है। तो ये जो लेवल है ना मार्केट के अंदर, यहाँ पे मुझे लगता है कि कॉल राइटर मार्केट के अंदर बैठे होंगे, ठीक है। अभी यहाँ से ओपन होते ही पॉजिटिव मोमेंटम कर रहा है और यहाँ से अगर रेजिस्टेंस लेकर गिरेगा तो कोई सेंस बनता है इस बात का कि मार्केट पहले ऊपर जाए, छियालीस पाँच सौ का रेजिस्टेंस ले और फिर मार्केट गिर जाए, तो फिर तो दूसरे लोग बहुत आसानी से पैसा बना लेंगे और मार्केट ऐसा करने नहीं देगा। तो जिस प्रकार का मुझे लगता है पॉजिटिव मोमेंटम आया हुआ है, डेफिनेटली यहाँ पे कॉल राइटर को मार्केट ट्रैप करने वाला है। तो जैसे जैसे पॉजिटिव मोमेंटम आता जाएगा हमें एक ठीक ठाक मोमेंटम मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है। वो देखिए छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, लेकिन जब कॉल राइटर ट्रैप होते हैं तो एक ठीक ठाक मोमेंटम हमें देखने को मिलेगा। मुझे लगता है मार्केट ने छोटा गैप इसलिए दिया है क्योंकि अगर बड़ा गैप ओपन हो जाता और मार्केट बढ़ना शुरू करता तो कॉल राइटर जल्दी से भाग जाते। यहाँ पे वो क्या करेंगे, देखेंगे, थोड़ा बहुत वेट करेंगे कि मे बी मार्केट गिर जाए फिर बढ़ जाएगा, फिर उन्हें लगेगा गिर जाना चाहिए फिर बढ़ जाएगा, तो ऐसा कुछ करके मार्केट हमें ठीक ठाक मोमेंटम दे देना चाहिए। कुछ यहाँ पे मार्केट के अंदर सेल वगैरह करके गए होंगे, उनको मार्केट ट्रैप हो जाएगा। और मोस्ट ऑफ the time मेरा फोकस एक्सपायरी दिन क्या रहता है, कॉल राइटर और पुट राइटर के ऊपर रहता है। तो यहाँ पे राउंड नंबर यही आसपास अवेलेबल था, तो मुझे लगता है कि यही यहाँ पे ही कॉल राइटर मार्केट के अंदर बैठे और इन्हीं को मार्केट निकालते हुए अपसाइड वगैरह का मोमेंटम करने वाला है। nifty का चार्ट आपको देखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ पे तो आपको सामने से नजर आ रहा है कि सेलर बैठे हैं, सेलर बैठे हैं, सेलर बैठे हैं। तो जैसे जैसे अपसाइड का मोमेंटम आएगा, जो ऑलरेडी सेल वगैरह करके बैठे हैं वो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। यहाँ पे जो सेल वगैरह करके बैठे हैं इनका हमें प्रॉफिट वगैरह बुकिंग देखने को मिल जाएगा, एसएल वगैरह हिट होते हुए नजर आएंगे, तो इसमें भी हमें कुछ ना कुछ अपसाइड वगैरह का मोमेंटम मिल जाएगा। तो ऐसा एक्सपेक्टेशन लगाते हुए मैंने क्या किया, यहाँ पे कॉल साइड का पोर्शन बनाया। अब मैं गलत कहाँ पे हो सकता हूँ, गलत में देखिए आपको डायरेक्टली नजर आएगा। अब मार्केट यहाँ से कोई भी रिजेक्शन नहीं देना चाहिए। छोटा मोटा तो देखिए होता रहता है मार्केट के अंदर, लेकिन कोई बड़ा रिजेक्शन ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं आना चाहिए। अगर ये दोबारा से रीटेस्ट वगैरह करने के लिए चला गया तो फिर हो सकता है ये एक रेंज के अंदर काम करता रहे, या फिर ये ज़्यादा ही नीचे गिरने वाला है, फिर ये ऊपर नहीं जाएगा। क्योंकि अगर ऊपर जाना है तो मार्केट में ज़्यादा गिरावट नहीं आना चाहिए। क्यों नहीं आना चाहिए? क्योंकि अब देखिए कॉल राइटर को समझ में ही नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं क्या करूं, अपनी पोजीशन को रखूं या ना रखूं। लेकिन अगर एक बार मार्केट गिर गया तो फिर ये ठीक ठाक प्रॉफिट में आ जाएंगे, और फिर अगर मार्केट घूमेगा भी तब भी आराम से अपनी पोजीशन वगैरह हैंडल कर पाएंगे। तो मार्केट में तब मोमेंटम आए जब किसी को समझ में नहीं आए, तब जाकर एसएल ज़्यादा हिट करता है मार्केट। अदरवाइज अगर एक बार प्रॉफिट आ गया फिर अगर घूमना भी शुरू करता है तो फिर मार्केट में सभी ट्रेडर समझदार हो चुके हैं, वो अपनी पोजीशन को बचा लेते हैं। तो वैसे भी मुझे लगता है कि ज़्यादा यहाँ पे सेलिंग वगैरह नहीं होना चाहिए, डायरेक्टली अब हमें ब्रेकआउट वगैरह देखने को मिलता है और भी अच्छी बात है। अदरवाइज अगर रिजेक्शन आता है तो छोटा मोटा रिजेक्शन हमारा होना चाहिए। तो मार्केट में ऑलमोस्ट छियालीस पाँच सौ क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है। nifty में छोटा मोटा रिजेक्शन है, कोई बात नहीं, इसमें भी अच्छे हैं। मार्केट थोड़ा बहुत दिखाने की तो कोशिश करेगा कि नहीं मैं गिर सकता हूँ, गिर सकता हूँ, फिर जब बढ़ेगा तो एक ठीक ठाक मोमेंटम यहाँ पे मिल जाएगा। और bank nifty के अंदर तो हमें ऑलरेडी एक्सपेक्टेशन लगा के बैठे कि छियालीस पाँच सौ ऊपर मोमेंटम आना चाहिए। तो वेट करते हैं, थोड़ा बहुत अपना प्रॉफिट वगैरह तो चल रहा है जो कि हमारे लिए अच्छी बात है। मोमेंटम अगर कंटिन्यू रहा तो अच्छा प्रॉफिट बना पाएंगे, अगर मोमेंटम नहीं आया तो फिर कुछ कह नहीं सकते। तो आज की वेट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए प्रॉफिट अपना बार बार कम हो रहा है। प्रॉब्लम कहाँ पे देखिए, nifty में भी एक सेलिंग आया था, अब तो रिकवरी में कन्वर्ट हो चुका है जो कि अच्छी बात है। लेकिन bank nifty ऊपर तो जा रहा है, लेकिन ऊपर जाते जैसे ही छोटा सा रिजेक्शन आता है, जो भी प्रॉफिट नजर आता है काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। कोई बात नहीं, अभी तो इसको झेलना पड़ेगा, क्या कर सकते हैं। मार्केट में जैसे जैसे अपसाइड का मोमेंटम आएगा, उम्मीद करता हूँ कि मार्केट हमें ठीक ठाक प्रॉफिट बना के देगा। और अब अगर ये दोबारा से घूम जाए, क्योंकि एक तो देखिए इसने क्या किया, ब्रेकआउट किया, थोड़ा सा इसमें आपको मैं पास में ले जाता हूँ, आपको क्या नजर आएगा कि एक बार तो मार्केट ने क्या किया कि छियालीस पाँच सौ को देखकर जो भी बाय करने वाले थे डायरेक्टली उनको मार्केट ने निकाल दिया। उसके बाद दोबारा से मार्केट घूमा है, तो इस बार ये जितना जल्दी हो जाए निकल जाना चाहिए। अब अगर ये दोबारा से घूम गया तो फिर देखिए मार्केट में कोई सेंस बनेगा नहीं, फिर मार्केट या तो साइडवेज रहना चाहता है या फिर गिरना चाहता है, कुछ अलग करने वाला है, फिर हमारे अकॉर्डिंग चलना मुश्किल हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ मार्केट जल्दी से जल्दी ऊपर निकले और दोबारा से ये लोअर पॉइंट वगैरह ऐसा कुछ क्रॉस ना करे, वो हमारे लिए बेस्ट रहेगा। अगर ये दोबारा से घूम जाता है फिर हम कुछ कर नहीं सकते, फिर हमें जो भी मिलेगा वो हम लेके निकलेंगे। अभी थोड़ा बहुत लॉस प्रॉफिट अपना चल रहा है, तो वेट करेंगे। यहाँ पे देखिए हमें ठीक ठाक लॉस नज़र आ रहा है, लेकिन देखिए लॉस नज़र आए वो कोई बात नहीं होती, मार्केट के अंदर रिजेक्शन आया हुआ वो भी कोई बात नहीं होती, लेकिन जो रिजेक्शन आया हुआ वो गलत जगह पे आया हुआ है और ये जो रिजेक्शन है वो कंटिन्यूशन में मार्केट में जा सकता है, क्योंकि ब्रेकआउट के बाद कोई भी जो रिजेक्शन आता है, एक रिजेक्शन तो कोई बात नहीं फेक होता है, कोई भी रिजेक्शन जो डायरेक्टली आता है एक ब्रेकआउट करके वो हो सकता है फेक हो दोबारा से मार्केट बढ़ना शुरू करे, लेकिन उसको ब्रेकआउट में कन्वर्ट करके फिर दोबारा से रिजेक्शन आ जाए फिर कहना मुश्किल है, वो दोबारा से रिकवरी में चला ही जाएगा, फिर मार्केट के अंदर वो आपके लिए प्रॉब्लम वगैरह क्रिएट कर सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ से अगर रिकवरी वगैरह हो जाता है, थोड़ा बहुत नीचे जाकर भी रिकवरी हो जाता है, मैं भी मैं बैठा रहूँगा, लेकिन अगर ये ज़्यादा ही नीचे जाएगा तो फिर मैं वेट नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि एक्सपायरी का दिन है, अपने प्रीमियम वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा मार्केट कम कर रहा है, तो इस वजह से मुझे लगता है हमें लॉस वगैरह बुकिंग करना पड़ेगा। अदरवाइज ये रिकवरी वगैरह हो जाता है तो उम्मीद करता हूँ कि इस बार तो मार्केट निकले। और nifty में अभी ज़्यादा तो गिरने वाला लग नहीं रहा, लेकिन अगर गिरेगा तो ये भी पीछे नहीं रहेगा, इक्कीस आठ सौ के नीचे नीचे तो फिर मार्केट के अंदर बड़ा सेलिंग वगैरह भी हो सकता है। तो वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। अभी कभी लॉस ऐसा लग रहा है कट कर लेना चाहिए, कभी लगता है कि थोड़ा बहुत देख लेते हैं, एक्सपायरी दिन है, छियालीस पाँच सौ का लेवल है तो थोड़ा बहुत तो मार्केट इधर उधर करेगा, लेकिन नेट टू नेट अगर हम बच जाएँ वो भी अच्छी बात रहेगी। वैसे प्रॉफिट बनाना थोड़ा मुश्किल तो हो जाएगा क्योंकि हमें लॉस भी ठीक ठाक नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी हम कोशिश करते रहेंगे, मैं भी अपना पोर्शन वगैरह बच जाए। मैं देखिए bank nifty और nifty में कंटिन्यू सेलिंग नजर आ रहा है, जो थोड़ी बहुत उम्मीद रहती थी कि मार्केट में भी रिकवरी वगैरह में चला जाएगा, वैसा कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा और लॉस भी हमारा काफ़ी बड़ा ही हो रहा है, तो हम एग्जिट वगैरह लेके मार्केट में निकल जाते हैं, क्योंकि वैसे तो हम दूर नहीं है, जहाँ पे हमने पोजीशन बनाया था उसी के आसपास हम ट्रेड करें, लेकिन क्या है कि एक्सपायरी कारण प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा कम हो रहे हैं और आज का दिन ऐसा है कि कॉल के प्रीमियम बढ़ते तो हैं, लेकिन जैसे ही रिजेक्शन आ रहा था, यहाँ पे रिजेक्शन आया, यहाँ पे जैसे रिजेक्शन आया था, कॉल के प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा कम हो गए थे। अदरवाइज यहीं कहीं तो हमने पोजीशन बनाया था, यहीं कहीं मार्केट घूम रहा है, लेकिन प्रीमियम में लॉस काफ़ी ज़्यादा हो रहा है क्योंकि हमने थोड़ा सा इन the money अपना पोजीशन रख रखा था। कोई बात नहीं, इन द मनी इसलिए रखा था क्योंकि मुझे ये नहीं पता था कि मार्केट में मोमेंटम आएगा तो अपसाइड का कितना आएगा। मेरा केवल पोजीशन इसलिए बना था कि मुझे यहाँ पे ना ही तो ये पता है कि बायर कहाँ पे बैठे हैं, क्योंकि बायर को भी मार्केट ने निकाल रखा है, ऐसे लोग उनके हिट कर रखे हैं, सेलर को भी मार्केट ने निकाल चुका है, तो हम ट्रेड किसके ऊपर करें। तो मुझे एक ही लेवल नजर आया छियालीस पाँच सौ का, तो मुझे लगा कि एक्सपायर वगैरह कारण यहाँ पे कॉल राइटर मार्केट के अंदर बैठे होंगे, और अगर यहाँ पे कॉल राइटर बैठे हैं और मार्केट अगर बढ़ना शुरू करेगा तो मे भी ये ट्रैप हो जाएगा और हमें एक ठीक ठाक मोमेंटम मिल जाए। इन द मनी इसलिए रखा था कि मोमेंटम हो सकता है सौ पॉइंट का है, हो सकता है डेढ़ सौ पॉइंट का है, वो पता नहीं लगता, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा इन द मनी रखा कि जैसे छोटा मोटा मोमेंटम भी आएगा उसमें भी हमें ठीक ठाक प्रॉफिट नजर आ जाएगा। लेकिन वो आज के दिन हमारा नुकसान ज़्यादा दे इस वजह से, लेकिन ऐसा तो चलता रहता है, कभी प्रॉफिट बड़ा बनता है, कभी तो थोड़ा बहुत लॉस ज़्यादा हो जाता है, वो चलता रहता है। तो हमने शुरुआत में पोजीशन इसलिए बनाया था कि मार्केट यहाँ से बार बार रेजिस्टेंस ले रहा था, तो उम्मीद करते थे कि एक ब्रेकआउट होना चाहिए। ब्रेकआउट तो हुआ, लेकिन ब्रेकआउट होने के बाद इतना प्रॉफिट नजर नहीं आया कि हम टारगेट वगैरह बुकिंग कर लें और फिर से मार्केट घूम गया। अब ये क्या कर सकता है, ज़्यादा ही नीचे जा सकता है, वो प्रॉब्लम नजर आ रही है। अगर ये छोटा मोटा सेलिंग करता तो फिर भी ठीक था, लेकिन मैं जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि अब बड़ा सेलिंग नहीं आना चाहिए, बड़ा सेलिंग आएगा तो फिर वो खतरे से खाली नहीं होगा, या तो मार्केट साइडवेज रह जाएगा, एक अपना रेंज बना लेगा, या फिर मार्केट अगर गिरना चाहता तो गिर भी सकता है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। nifty के अंदर भी कुछ ऐसा ही हमें नजर आ रहा था कि सेलर वगैरह अगर अपनी पोजीशन वगैरह कट करना शुरू करेंगे तो मे भी एक उम्मीद बनती है कि मार्केट ऊपर चला जाएगा। ये जो डाउनफॉल हुआ था, मुझे लगा कि जो इक्कीस आठ सौ को देखकर गैपअप को देखकर बाय कर रहे थे उनका एसिलिट कर दिया, लेकिन मार्केट दोबारा से घुमा और फिर से रिजेक्शन में आ गया।
तो फिर जो मेरी उम्मीद थी जो डायरेक्शन को लेकर वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है। मुझे लगता है कि सेलिंग वगैरह में कन्वर्ट हो सकता है, इसलिए मैंने क्या किया, एक अच्छे लॉस देखने के बाद अपनी पोजिशन वगैरह कट करके निकल गया। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।